Hello friend, मैं Raghavendra Singh different choice channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। I hope कि आप लोग मस्त होंगे। दोस्तों, आज बाईस सितंबर लाइव सेंटर पुणे होने वाला है आ, होने वाला है। आज के इस वीडियो में बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर किया हूं, तो वीडियो पूरा ध्यान से देखें, सुनें और फॉलो करें, बिल्कुल भी स्किप ना करें। जैसा कि कल के वीडियो में मैंने दो तीन रेस के बाद आप देखे होंगे कि फ्लूक हुआ, मैंने आपको बोला था कि बैड रेस है। आज आपको मैं एक हैंडीकैपर का मतलब क्या होता है समझा देता हूँ। आपको बता देता हूँ कि हैंडीपैकर हैंडीकैपर का मतलब ये नहीं कि फेवरेट हॉर्स है तो खेलना ही है, किसी हॉर्स पर बैटिंग हो रही है तो खेलना ही है। हैंडीकैपर का असली मतलब ये होता है कि अगर किसी रेस में दस के दस घोड़े भाग रहे हैं तो दसों घोड़ों की प्रॉपर हैंडीकैपिंग नहीं है तो उस रेस में एक अच्छा हैंडीकैपर कभी भी एंट्री नहीं मारेगा, जब तक प्रॉपर कौन सा घोड़ा किस घोड़े को मारेगा और उसकी टाइम रेटिंग नहीं उसको पता चलेगी मिलती है, तब तक एंट्री नहीं करता है। आज बहुत अच्छी रेसिंग है, I hope कि हमारे घोड़े जीतने चाहिए। काफ़ी अच्छी हैंडीकैपिंग किया हूँ, काफ़ी मेहनत किया हूँ। आज हम चलते हैं रेस नंबर एक पे। जनरली रेस नंबर एक नो विप की रेस है। नो विप की रेस जनरली जैसा कि आपको पता होगा, इस रेस में दो तीन घोड़ों घोड़े घोड़ों की पेडिग्री है जिन्हें विप की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। जैसे एक्सीलेंट हॉर्स घोड़े के बच्चे हैं और विन लेजेंड के घोड़े के बच्चे हैं, इन सब और भी इसमें घोड़े हैं, इन सब घोड़ों को विप की ज़रूरत पड़ती है। अगर आप इसमें खेलना चाहते हैं तो इसमें हॉर्स नंबर दो एक अच्छा घोड़ा है, साथ में सात नंबर को हैच करना ही पड़ेगा। रेस दो और सात के बीच में है, लेकिन मैं दो के साथ जाऊंगा। हम चलते हैं रेस नंबर टू में। रेस नंबर टू में आ, हॉर्स नंबर दो अच्छा लग रहा है। अगर आप हॉर्स नंबर दो खेल रहे हैं तो थोड़ा सा आप हॉर्स नंबर एक के साथ हेज करेंगे तो अच्छा रहेगा, बट मैं आज दो नंबर के साथ जाऊंगा। हम बात करें अगर रेस नंबर थ्री की तो इसमें हॉर्स नंबर टू बहुत अच्छा है, लेकिन इस घोड़े का भाव नहीं है। जनरली मैं अपने फॉलोअर को इस भाव में कोई भी घोड़े खेलने के लिए रिकमेंड नहीं करूंगा, बाकी आगे आपकी मर्जी। हम चलते हैं रेस नंबर चार में। रेस नंबर चार में हॉर्स नंबर छः एक अच्छा घोड़ा है, मैं आज हॉर्स नंबर छः के साथ जाऊंगा। हम चलते हैं रेस नंबर पाँच में। बट एक रेस नंबर चार की ये एक चीज़ और बता दूं कि इसका भी भाव नहीं मिलेगा। मैं फिर से आपको बोलता हूं कि इस भाव में घोड़े नहीं खेलने चाहिए। रेस नंबर पाँच में ये एक ओपन रेस है, आप देख सकते हैं हज़ार मीटर की रेस है। इसमें हॉर्स नंबर दो अच्छा घोड़ा है, लेकिन इस पर एक बहुत ही वीक जॉकी बैठा हुआ है विनोद करके। अगर इसने ये घोड़ा हैंडल कर लिया तो डेफिनेटली ये हॉर्स नंबर तीन को बीट कर देगा। जो रेस है दो और तीन के बीच में है।
मैं दो के साथ जाऊंगा। हम बात करते हैं रेस नंबर छः की। रेस नंबर छः क्लासिक रेस है। हॉर्स नंबर एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी फॉर्म में है, इसमें एजुकेट भी है, लेकिन ये घोड़ा लास्ट तीन दिन से परफॉर्म नहीं कर रहा है, इसलिए आज मैं हॉर्स नंबर एक के साथ जाऊंगा। अब हम बात करते हैं रेस नंबर सात, एक बहुत ही बैड रेस है, बेटर रहेगा कि आप इसे छोड़ दें। ऑन स्किल हॉर्स नंबर पाँच इसमें मेरे हिसाब से बेटर है, बट इसमें पाँच भी आ रहा है, एक भी आ रहा है और सात भी आ रहा है। अगर मुझे जाना होगा तो मैं पाँच के साथ जाऊंगा। तो दोस्तों अगर अभी तक आप इस वीडियो में बने हैं तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ अगर कुछ अच्छा लगता है या कुछ आप चेंजेस चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और प्लीज़ इसे शेयर करें। Thanks for watching.